अभी तक आपने देखा Pervert Doctor में ब्लैक हैंड बोलता है, क्या मेरा किडनी का स्टोन इससे ठीक हो जाएगा? लिन बोलता है हाँ बिल्कुल। फिर वो अपने मन में बोलता है, जो होगा देखा जाएगा। फिर वो जल्दी से पी लेता है। फिर वो कुछ देर के बाद बोलता है, टॉयलेट कहाँ पर है? लिन बोलता है, वहाँ पर है, यहाँ पर मत करना। फिर कुछ देर के बाद ब्लैक हैंड बाथरूम करके आता है और बोलता है, बहुत बढ़िया, मुझे सही में कोई भी दर्द नहीं हो रहा है, तुम्हारा शुक्रिया, लेकिन जबकि तुम मुझे ठीक कर दिए हो, अब मुझे तुमसे डरने की कोई जरूरत नहीं है, बच्चा सारा पैसा दो मुझे। लिन बोलता है, सही में तुम बहुत ही बेवकूफ इंसान हो, जबकि तुम्हारा ऐसा एटीट्यूड है, अब मुझे तुम्हारी फैमिली के बारे में सोचना नहीं होगा। ब्लैक हैंड बोलता है, मेरे फैमिली से तुम्हारा क्या मतलब है? लिन बोलता है, मैं सही बोलूँ तो तुम्हारा किडनी स्टोन तुम्हारे फैमिली में चले आ रहा है, जो तुम्हारे फैमिली के साथ रिलेटेड है, उसमें होने की संभावना बहुत ही ज्यादा है। मैं सोच रहा था कि मैं तुम्हारे फैमिली को चेक करूंगा, लेकिन मैंने इरादा बदल दिया अपना। ब्लैक हैंड बोलता है, क्या तो मेरी मम्मी और बहन का भी हो सकता है? डॉक्टर लिन प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। लुआन बोलती है, लिन ये सही में बहुत ही ज्यादा सीरियस है क्या? लिन बोलता है, लुआन चिंता मत करो, मैं तो मजाक कर रहा था। ब्लैक हैंड बोलता है, ओ तुम मजाक कर रहे थे, ये सुनकर मुझे बहुत ही आराम मिला। लिन बोलता है, तुम यहाँ पर क्यों हो अभी भी? ब्लैक हैंड बोलता है, इतना ज्यादा भाव मत खाओ, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो, आज मैं तुम्हें मार डालूंगा। फिर वो लिन पर हमला करने वाला होता है। फिर लिन बंदूक निकाल कर बोलता है, फिर से बोलो। ब्लैक हैंड घबराते हुए बोलते है, मुझे माफ करना डॉक्टर लिन, शांत हो जाइए, गोली मत चलाइए। लिन बोलता है, मुझे कुछ बोलना नहीं है, निकल जाओ यहाँ से। ब्लैक हैंड बोलता है, हाँ हाँ मैं जा रहा हूँ अभी। फिर वो वहाँ से भाग जाता है जल्दी से। लुआन बोलती है, लिन तुम्हें ये बंदूक कहाँ से मिला? लिन बोलता है, वो मैं बताना भूल गया ना तुम्हें, ये लाइटर है जो मुझे ची ने दिया है, ये बंदूक सही में मस्त है ना? लुआन बोलती है, ये तो नकली है, मैं तो सही में बहुत ही ज्यादा डर गई थी। वो बोलता है, लिन सही में तुम बहुत ही ज्यादा समझदार होते जा रहे हो। लुआन बोलती है, लिन तुम आराम करो, हम लोग चलते हैं। लिन बोलता है, ठीक है संभल के जाना। लिन अपने मन में बोलता है, मुझे कोई सुराग नहीं मिला कि मैं कहाँ से आया हूँ, लेकिन यहाँ का जिंदगी सही में बहुत ही अच्छा चल रहा है। कुछ दिनों के बाद उन लोगों को पता ही चल जाएगा कि मैं मरने का नाटक करके वहाँ से भाग गया हूँ। फिर उसके बाद मेरे आसपास के सभी लोग और मैं बहुत ही ज्यादा मुसीबत में पड़ जाएंगे। मैं अभी तक ये समझ नहीं पाया कि वो लोग अनाथ को पकड़ के ये ट्रेनिंग क्यों दे रहा है। अच्छा रहेगा कि मैं एक नॉर्मल डॉक्टर ही बना रहा हूँ। तभी वहाँ पर सू आ जाती है और बोलती है, ब्लैक फेस गॉड तुम अभी तक सोई नहीं हो? लिन बोलता है, सू ये बहुत ही लंबी कहानी है। फिर वो सारा कहानी बता देता है। सू बोलती है, तो तुम घर खरीदने वाले हो क्लिनिक के लिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग का क्लिनिक अब घर होने वाला है, तो ऐसा बात है फिर हम लोग वहीं पर रहेंगे। लिन बोलता है, हे रुको, सपना मत देखो, तुम पेशेंट हो, तुम्हें नया क्लिनिक में रहना होगा। तो उसका हाथ पकड़ लेते हुए बोलती है, मैं पूरी तरह ठीक हो गई हूँ, यहाँ पर रहना कोई मतलब नहीं बनता। लिन बोलता है, हे तुम मुझे कहाँ ले जा रही हो? सो बोलती है, जबकि तुम सोई नहीं हो, कैसा रहेगा कि हम लोग साथ में बात करें। फिर वो उसे जिंग के पास ले जाती है। जिंग उन दोनों को आते देखकर बोलती है, डॉक्टर लिन आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? जू बोलती है, जिंग ब्लैक फेस गॉड हम लोग से बात करना चाहते हैं। लिन बोलते है, रुको लगता है कि मैं यहाँ पर ज्वाइन नहीं कर सकता तुम्हारे साथ। तो चिल्लाकर बोलती है, क्या तुम सुंदर लड़कियों से बात करना नहीं चाहते हो क्या? लिन बोलते है, नहीं नहीं, ये मेरा मतलब नहीं है, मैं तुम दोनों लड़कियों के बीच में क्या बोलूँगा। तो बोलती चिंता मत करो, तुम्हें जो कहना वो कह सकते हो, तुम आज रात हमारे साथ ही रहोगे। जिंग बोलती है, हाँ डॉक्टर लिन, मुझे बात करने में बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोगों से। लिन बोलता है, ठीक है, वैसे भी आज मेरे पास समय है, चलो बात करते हैं। फिर वो लोग बातें करने स्टार्ट कर देते हैं। तभी एक लड़की क्लिनिक में नजर रखकर काउंट करती है। फिर वो बंदूक निकालकर अपने मन में बोलती है, उनकी इतनी हिम्मत, वो मुझे कमजोर समझ रहे हैं, मैं इस बार दूर से बंदूक नहीं चलाऊंगी, मैं इस बार अपने हाथों से उसे मारूंगी। दूसरी तरफ सू सिंह को बोलती है, जिंग मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताती हूँ। हालांकि लिन ठरकी दिखता है। जिंग हंसते हुए बोलती है, तुम्हें भी यही लगता है ना सू? सू बोलती है, ये सही में बहुत ही अच्छा लड़का है, ये कुछ समय सीरियस नहीं होता है। तभी कुछ देर के बाद लिन जाग जाता है और अपने मन में बोलता है, मुझे अचानक से अजीब क्यों लग रहा है। तो लिन को बोलती है, ब्लैक फेस गॉड क्या हो गया? लिन बोलते है, सू तुम्हें लग रहा है कि यहाँ पर कुछ अजीब होने वाला है, लग रहा है कि कोई क्लिनिक की ओर आ रहा है। तभी कुछ आवाज आता है, लिन चिल्लाकर बोलता है, नहीं ये तो गन शॉट है। वो क्लिनिक के बाहर बहुत सारे बॉडीगार्ड होते हैं। एक लड़का चिल्लाकर बोलते हैं, सभी लोग सावधान हो जाओ, हमें ये क्लिनिक को किसी तरह बचाना है। तो लिन का हाथ पकड़ लेती है और बोलती है, ब्लैक फेस गॉड मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है, बाहर में कौन हमला कर रहा है। लिन बोलता है, चिंता मत करो, मैं तुम लोगों को संभाल लूंगा। जिंग बोलती है, डॉक्टर लिन ये वही किलर है ना जो मुझे मारा था आखिरी बार? लिन बोलते है, शायद हो सकता है, मैं देखता हूँ कैमरे में। चिंता मत करो, यूनिट ने बहुत सारा बॉडीगार्ड लगाया है बाहर में। वो जैसे ही कैमरा में देखते हैं वहाँ के सारे बॉडीगार्ड मरे होते हैं। लिन ये देखकर बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और बोलता है, हाँ सभी लोग मारे गए। जिंग बोलती है, हमें यहाँ से निकलना चाहिए अब। लिन बोलते हैं, सु तुम जिंग के साथ क्लिनिक में रहो, जब तक तुम क्लिनिक से बाहर नहीं आओगी तो किलर तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। याद रखना जो भी हो जाए बाहर मत आना और जल्दी से कांटेक्ट करो यूनेर और डू को। अब लगता है मुझे किलर से सामना करना ही पड़ेगा। सो बोलती नहीं, बाहर में बहुत ही ज्यादा खतरा है। लिन बोलते है, चिंता मत करो मैं संभाल लूंगा। लिन बाहर में आकर देखता है एक बॉडीगार्ड को और अपने मन में बोलता है, एक गोली में एक इंसान को मार दिया, ये सही में हिटमैन बहुत ही बढ़िया है। फिर वो चिल्लाकर बोलता है, हे छिपना बंद करो, आ जाओ मेरे साथ मुकाबला करो, या तुम्हारे पास दम नहीं मेरे साथ मुकाबला करने का। तभी वो किलर उस पर हमला कर देता है, लेकिन लिन उसके हमले से बच जाता है और बोलता है, तुम डरपोक कहीं के, तुम मुझे कभी भी मार नहीं पाओगे। फिर वो अपने मन में बोलता है, मैं बहुत ही ज्यादा नर्वस हूँ, वो किलर शायद यहीं कहीं छिपा हुआ होगा। फिर वो किलर उस पर हमला कर देता है, लेकिन लिन उसके हमले से बच जाता है। किलर ये देखकर बहुत ही शॉक्ड हो जाता है और अपने मन में बोलता है, क्या ये मेरे सारे हमले से बच गया। लिन उसके पास जाकर बोलता है, मैं तुम्हें ढूंढ लिया। वो लड़की बोलती, तुम्हारी इतनी मत, तुम मेरे करीब आ गए। लिन बोलता है, तुम्हारा पिस्टल जर्मनी वाला है ना, इसमें सिर्फ तेरह गोली होते हैं और मैंने काउंट कर लिया, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। वो लड़की बोलती है, क्या सही बोल रही है तो। तभी लिन उसके ऊपर कुदक जाता है और वो दोनों सीढ़ी के नीचे गिर जाते हैं। तभी वो लड़की लिन पर हमला करने वाली होती है। लिन उसका दो अनमोल रतन पकड़ लेता है। वो लड़की बोलती है, तुम कर क्या रहे हो? तुम अंधे हो क्या? लिन बोलता है, मुझे माफ करना, मुझे नहीं पता था तुम लड़की हो। फिर वो लड़की बोलती है, फिर भी तुम मेरा दबा रहे हो अभी भी। लिन बोलता है, ठीक है मैं तुम्हें माफ करता हूँ। वो लड़की ये सुनकर बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाती है और बोलती है, मैं तुम्हें मार डालूंगी। फिर वो उस पर हमला कर देती है। फिर लिन उसका हाथ पकड़ लेता है और बोलता है, तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। वो लड़की बोलती है, तुम मुझे कमजोर मत समझो। फिर वो लिन पर किक से हमला कर देती है। लिन उसका पाँव पकड़ लेता है और बोलता है, तुम्हारे पाँव तो बहुत ही बढ़िया है। वो लड़की बोलती है, तुम ठड़की कहीं के, मेरा पाँव छोड़ो। फिर वो अपने पाँव को किसी तरह उससे छुड़ा लेती है। फिर वो उससे दूर हट जाती है और बोलती है, तुम हो कौन और तुम मेरे रास्ते में क्यों आ रहे हो? लिन बोलता है, क्या तुम मुझे जानती नहीं हो? वो लड़की बोलती है, तुम हो कौन जो मैं तुम्हें जानूंगी? मैं यहाँ पर जिंग को मारने आई हूँ, लगता है मुझे अब सीरियस होना होगा। तभी लिन उसे पकड़ लेता है और बोलता है, अब बताओ क्या तुम हार मानती हो? वो लड़की बोलती है, सपना देखो तुम। तभी वो लड़की चाकू से हमला कर देती है उस पर। फिर वो वहाँ से निकलते हुए बोलती है, मुझे ये मानने में बहुत ही खराब लग रहा है कि तुम जीत गए, लेकिन इस बार मैं तुम्हें अगली बार मार डालूंगी। फिर वो वहाँ से निकल जाती है। लिन बोलता है, तेरे कि मैं उसे पकड़ ही लिया था, अच्छा हुआ कि ये मुझे मारने नहीं आई थी कैसल से, लेकिन ये सही में बहुत ही ज्यादा ताकतवर थी, मैं बहुत ही मुश्किल से उसे हरा पाया। फिर वो अपने क्लिनिक में चला जाता है। तो लकड़ी लेकर इंतजार कर रही होती है और वो चिल्लाकर बोलती है, तुम बेकार किलर जिंग के करीब मत आओ। लिन ये सुनकर बहुत ही शॉक्ड हो जाता है और अपने मन में बोलता है, ये चल क्या रहा है। तभी सो उस पर हमला कर देते है और बोलते है, बाहर में जाओ। जिंग बोलती है, रुको ये लगता है मुझे। सो बोलती है, क्या क्या हुआ? जिंग चिल्लाकर बोलती है, डॉक्टर लिन, सो तुमने गलत इंसान पर हमला कर दिया। सो बोलती है, ब्लैक फेस गॉड मुझे माफ करना, क्या तुम ठीक हो ना? लिन बोलते है, मैंने वो किलर को भगा दिया है, तो मुझे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है। और फिर वो बेहोश हो जाता है। सो बोलती है, ब्लैक फेस गॉड मुझसे बात करो। जिंग बोलती है, डॉक्टर लिन शायद बेहोश हो गया है, देखो इनका शरीर में कितना चोट लगा हुआ है, शायद ये किलर के साथ मुकाबला करने से हुआ है। अब हम लोग क्या करें? मैं लुआन को फोन की थी लेकिन वो अभी तक आई नहीं यहाँ पर और मुझे पता भी नहीं कैसे ठीक किया जाता है। तो बोलती कोई बात नहीं, हम लोग इसका मदद कर लेते हैं शावर करवाने में। जिंग बोलती है, क्या शावर डॉक्टर लिन के लिए? तो लिन को लेकर जाने लगती है। तभी लिन उसका संतरा को दबा देता है। तो बोलती है, सही में तुम्हारा कुछ नहीं होगा। फिर वो अपने मन में बोलती है, ब्लैक फेस गॉड मैं तुम्हें किसी भी हाल में ठीक करके रहूंगी।